हम डायरेक्ट पढ़ेंगे केवल और जहाँ भी कम ये है कंपनी के व्यापारिक प्रभाव का विस्तार 1600 से लेकर के 1714 तक। अब हम केवल पढ़ेंगे और जहाँ जहाँ मेन चीज़ें होंगी वहाँ वहाँ हम वहाँ अंडरलाइन करते हुए फिर इसके बाद जब नोट्स बनाएँगे उसके क्रम में फिर इसको अध्यायों को समझाने का कार्य प्रारंभ करेंगे। ठीक है। तो यहाँ पर भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की शुरुआत बहुत ही मामूली रही। 1623 तक इसने सूरत, भड़ौच, अहमदाबाद, आगरा और मसूलीपट्टम की फैक्ट्री में फैक्ट्रियाँ स्थापित कर ली थीं। आरंभ से अपने व्यापार और कूटनीति के साथ साथ युद्धों का भी सहारा लेने और जिन क्षेत्रों में फैक्ट्रियाँ स्थापित की थी उन पर कब्जा करने के भी प्रयास किए। दक्षिण भारत में परिस्थितियाँ अंग्रेज़ों को अधिक अनुकूल थीं, क्योंकि वहाँ उन्हें किसी शक्तिशाली भारतीय सरकार का सामना नहीं करना पड़ा। विजयनगर का महान साम्राज्य पंद्रह में ही नष्ट हो चुका था और इसकी जगह अनेक छोटे और कमज़ोर राज्य खड़े हो गए थे। उन्हें लालच देकर बहलाना या अपनी सैनिक शक्ति से हराना आसान था अंग्रेज़ों के लिए। अंग्रेज़ों ने दक्षिण में अपनी पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टम सोलह सौ ग्यारह में स्थापित की। दक्षिण भारत में पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टम में 1611 में स्थापित की, पर जल्द ही उनकी गतिविधियों का केंद्र मद्रास हो गया और जिनका पट्टा, जिसका पट्टा सोलह सौ उनतालीस में, यानी सिक्सटीन थर्टी नाइन में वहाँ के स्थानीय राजा ने उन्हें दे दिया था। राजा ने उनको उस जगह की किलेबंदी करने और उनका प्रशासन चलाने और सिक्के डालने की अनुमति इस शर्त पर दी कि बंदरगाह से प्राप्त चुंगी का आधा भाग राजा को दिया जाएगा। यहाँ अंग्रेजों ने अपनी सारी फैक्ट्री के इर्द गिर्द एक छोटा सा किला बनाया, जिसका नाम फोर्ट सेंट सेंट जॉर्ज पड़ा। दिलचस्प बात यह है कि मुनाफे के लालची व्यापारियों की यह कंपनी शुरू से ही इस नीति पर अड़ी अड़ी थी कि भारतीय उन्हें इस देश को जीतने का खर्च स्वयं दें। और उदाहरण के लिए कंपनी के कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने सोलह सौ तिरासी में मद्रास के अधिकारियों को लिखा कि क्या लिखा था उनके शब्दों में, हम चाहते हैं कि आप धीरे धीरे नगर मद्रास को किला बंद करें और किलों को इतना मजबूत बनाएँ कि वह किसी भारतीय राजा या भारत में डच शक्ति के आक्रमण के सामने अडिग रहे। पर हम आपसे यह भी चाहते हैं कि आप अपना काम इस प्रकार पूरी लेकिन पूरी विनम्रता के साथ जारी रखें कि नगर निवासी सारी मरम्मत और किलाबंदी का पूरा खर्च उठाएँ। सोलह सौ अड़सठ में ईस्ट इंडिया कंपनी ने पुर्तगाल से बम्बई का द्वीप प्राप्त किया और उसकी तत्काल किलेबंदी कर दी। बम्बई के रूप में अंग्रेजों को एक बड़ा और आसानी से रक्षा कर सकने योग्य बंदरगाह प्राप्त हुआ। इस कारण से और क्योंकि उस वक्त उभरती हुई मराठा शक्ति अंग्रेजों के व्यापार के लिए खतरे पैदा कर रही थी, पश्चिमी तट पर कंपनी के हेडक्वार्टर के रूप में सूरत का स्थान जल्द ही बम्बई ने ले लिया।
पूर्वी भारत में, पूर्वी भारत में अंग्रेज़ों, अंग्रेज़ कंपनी ने अपनी आरंभिक फैक्ट्रियों में से एक की स्थापना 1633 में उड़ीसा में की और सोलह सौ इक्यावन में उसे बंगाल के हुगली नगर में व्यापार की इजाज़त मिल गई। तब कंपनी ने जल्द ही पटना, बाल, पटना, बालासोर, ढाका और बंगाल बिहार के दूसरे स्थानों पर भी फैक्ट्रियाँ खोल ली। अब उसकी इच्छा थी कि बंगाल में उसकी एक स्वतंत्र बस्ती होनी चाहिए। अब वह भारत में राजनीतिक सत्ता स्थापित करने के सपने देख रही थी कि ताकि मुगलों को मजबूर करके व्यापार में मनमानी छूट, मनमानी करने की छूट ले ली जाए। भारतीयों को अपना माल सस्ता बेचने और कंपनी का माल महँगा खरीदने के लिए मजबूर किया जा सके। हाँ, प्रतिद्वंदी व्यापारी, प्रतिद्वंदी यूरोपीय व्यापारियों को बाहर रखा जाए और कंपनी का व्यापार भारतीय राजाओं की नीतियों से स्वतंत्र रहकर जारी रहे। राजनीतिक सत्ता स्थापित करके कम, कंपनी भारतीय भारतीय राजस्व पाने और इस तरह से देश को इसी के साधनों से जीतने की आशा कर सकती थी। उस समय ऐसी योजनाएँ खुलकर सामने रखी गई कि सोलह सौ सत्तासी में कंपनी के डायरेक्टर्स, डायरेक्टरों ने मद्रास के गवर्नर को सलाह दी। वह एक ऐसी नागरिक और सैन्य शक्ति स्थापित करे और राजस्व का सुरक्षित और इतना बड़ा स्रोत बनाए कि भारत में एक बड़े मजबूत और हमेशा हमेशा के लिए सुरक्षित ब्रिटिश राज्य की नींव डाली जा सके। यानी कि सोलह सौ सत्तासी से ही इसकी कार्य शुरुआत हो गई और अंग्रेज़ों की यह मंशा धीरे धीरे कामयाब होने लगी और उन्होंने भारत के ही भारत के ही पैसे से, भारत के ही लोगों के द्वारा, भारत के ही बल से उन्होंने भारत को ही जीतने का प्रयास करने लगे। इस प्रकार से कितना बड़ा भारी जो है एक धोखा देने की प्रवृत्ति और कितना बड़ा कपट उनके भीतर शुरू से ही विद्यमान था। और सोलह सौ नवासी में उन्होंने घोषणा की कि हमारे राजस्व में वृद्धि हमारा उतना ही बड़ा उद्देश्य है कि जितना कि हमारा व्यापार। जिस समय बीसियों दुर्घटनाएँ हमारे व्यापार में बाधा डाल रही हों, उस समय यही वस्तु है जो हमारी शक्ति को बनाए रख सके, यही वस्तु है जो भारत में हमें एक राष्ट्र के रूप में स्थापित करेगी। सोलह सौ छियासी में अंग्रेज़ों ने हुगली को तहस नहस कर दिया और मुगल सम्राट के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। तब दोनों के बीच शत्रुता की शुरुआत हो गई, पर अंग्रेज़ों ने स्थिति को पूरी तरह गलत समझा था और मुगलों की शक्ति को कम करके आंका था। औरंगज़ेब के शासनकाल में मुगल साम्राज्य अभी भी ईस्ट इंडिया कंपनी की मामूली ताकत पर बहुत भारी था। युद्ध का अंत अंग्रेज़ों के लिए घातक रहा। उन्हें बंगाल स्थित उनकी फैक्ट्रियों से खदेड़ दिया गया और वे गंगा के मुहाने के एक द्वीप में शरण लेने के लिए बाध्य हो गए, जो बीमारियों का गढ़ था। उनका सूरत, मसूलीपट्टनम और विशाखापट्टनम स्थित फैक्ट्रियों पर भी कब्जा हो गया और बम्बई स्थित उनके किले पर घेरा पड़ गया। यह देखकर कि अंग्रेज़ अभी मुगल शक्ति से लड़ने में समर्थ नहीं है, उन्होंने एक बार फिर झुककर दरबार में हाजिरी बजाई और प्रार्थना की, उन्होंने जो अपराध किए हैं उन्हें क्षमा किया जाए। उन्होंने भारतीय शासकों के संरक्षण में व्यापार करने की इच्छा प्रकट की। ज़ाहिर है कि उन्हें सबक मिल चुका था और मुगल सम्राट से व्यापार संबंधी छूट लेने के लिए एक बार फिर उन्होंने चापलूसी और विनम्रता का सहारा लिया। मुगल अधिकारियों ने अंग्रेज़ों की बदमाशी का फ़ौरन माफ़ कर दिया और वे वे तो जान भी नहीं सकते थे कि हानिकारक दिखने वाले ये विदेशी व्यापारी एक दिन देश के लिए गंभीर खतरा बन जाएँगे। इसके बजाय उन्होंने यह मान लिया कि कंपनी द्वारा, के द्वारा लिए, किए जा रहे विदेशी व्यापार भारतीय दस्तकारों और व्यापारियों को लाभ होता है। इस तरह सरकारी खजाने की आमदनी बढ़ती है। इस, इसके अलावा ज़मीन पर कमज़ोर होने के बावजूद अंग्रेज़ों ने, अंग्रेज़ समुद्रों में काफ़ी मज़बूत थे, इसलिए वे ईरान, पश्चिमी एशिया, उत्तरी और पूर्वी अफ्रीका तथा पूर्वी एशिया के साथ होने वाले भारतीय व्यापार और जहाजरानी को पूरी तरह तहस नहस करने में समर्थ थे। इसलिए औरंगज़ेब ने डेढ़ लाख रुपए हर्जाना लेकर उन्हें फिर से व्यापार करने की छूट दी। यानी फिर सोलह सौ अट्ठानवे में कंपनी ने सूतानाटी, कलकत्ता और गोविंदपुरी की जमींदारी प्राप्त कर ली और उन्होंने वहां अपनी फैक्ट्री के इर्द गिर्द फोर्ट विलियम नाम का किला बनाया। यही गांव जल्द ही बढ़कर एक नगर बन गया जिसे अब कलकत्ता कहा जाता है। और 1717 में कंपनी ने सम्राट फर्रुख सियर के से एक सम, एक फरमान प्राप्त किया जिसमें सोलह सौ इक्यानवे में उन्हें प्राप्त विशेषाधिकारों को दोबारा मान्यता दी गई और उन्हें गुजरात और दक्कन तक भी बढ़ा दिया गया। लेकिन 18वीं सदी के पूर्वार्ध में बंगाल पर मुर्शिद कुली खां और अली वर्दी खां जैसे शक्तिशाली नवाबों का शासन था। वे अंग्रेज़ व्यापारियों पर कड़ा नियंत्रण रखते थे तथा अपने विशेषाधिकारों के दुरुपयोग से उन्हें रोकते थे। उन्होंने अंग्रेज़ों को तत्काल कलकत्ता की किलेबंदी को मज़बूत बनाने और नगर पर स्वतंत्र रूप से शासन करने की छूट भी नहीं दी। यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी नवाब की एक जमींदार होकर रह गई। कंपनी की राजनीतिक महत्वाकांक्षाएँ तो पूरी न हुई, मगर उसका व्यापार पहले से बहुत अधिक फला फूला। भारत से इंग्लैंड में होने वाला प्रतिवर्ष आयात 1708 में पाँच हज़ार, पाँच लाख पाउंड का था, मगर 1740 तक वह सत्रह लाख पंचानवे हज़ार पाउंड का हो गया। मद्रास, बम्बई और कलकत्ता की अंग्रेज़ ब, अंग्रेज़ बस्तियाँ विकसित हो रहे नगरों का केंद्र बन गई। बड़ी संख्या में भारतीय व्यापारी और बैंकर इन नगरों की ओर आकर्षित हुए। ऐसा अंशतः इन नगरों में उपलब्ध नए व्यापारिक अवसरों के कारण था और अंशतः इस कारण कि मुगल साम्राज्य के बिखरने से इन नगरों के बाहर अनिश्चित और असुरक्षित, असुरक्षा की परिस्थिति थी। अठारहवीं सदी के मध्य तक महाराष्ट्र की जनसंख्या बढ़कर तीन लाख, कलकत्ता की दो लाख और बम्बई की सत्तर हज़ार हो चुकी थी। सोलह सौ के charter Cape of Good Hope के पूर्व में व्यापार करने के अधिकार, एकाधिकार कंपनी को पंद्रह वर्षों के लिए दिया गया था। आ, इस कंपनी का स्वरूप एक पूरी तरह बंद निगम या इजारे इजारेदारी जैसा था। बंद निगम या इजारेदारी जैसा था। भारत में कंपनी की कोई फैक्ट्री एक किले बंद बंद क्षेत्र जैसी होती थी जिसके अंदर गोदाम, दफ्तर और कंपनी के कर्मचारियों के लिए घर होते थे। ध्यान दें कि इन फैक्ट्रियों में उत्पादन का कोई काम नहीं होता था। कंपनी के कर्मचारियों को बहुत कम वेतन मिलता था। उनकी वास्तविक आमदनी का स्रोत देश के ही अंदर का व्यापार था, जिसकी छूट उन्हें कंपनी देती थी। इसी आमदनी के लिए वे कर्मचारी भारत में नौकरी करने के लिए बेचैन रहते थे। हाँ, भारत और यूरोप के बीच व्यापार करने का अधिकार केवल कंपनी के लिए सुरक्षित था। दक्षिण में अंग्रेज़ों और फ्रांसीसियों के मध्य टकराव, इसके इसको अलग से हम पढ़ेंगे। तो अब हम पढ़ेंगे कि दक्षिण में अंग्रेज़ों और फ्रांसीसियों के मध्य टकराव कैसे होता है। नए नए जो क्षेत्र थे और राजनीतिक सत्ता स्थापित करने की अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी की जो महत्वाकांक्षा सत्रहवीं सदी के अंत में औरंगज़ेब की वजह से धूमिल पड़ने लगी थी, वह 1740 के दशक में दोबारा उभरी, जब मुगल मुगल साम्राज्य का पतन कुछ कुछ स्पष्ट होने लगा। नादिर शाह के हमले के बाद केंद्रीय सत्ता का पतन खुलकर सामने आ गया, क्यों लेकिन पश्चिमी भारत में विदेशी घुसपैठ की बहुत गुंजाइश न थी, क्योंकि वहाँ जोशीले मराठों का प्रभुत्व था। पूर्वी भारत में अली वर्दी खान ने कड़ा नियंत्रण का काम रखा था। पूर्वी अली वर्दी खां। लेकिन दक्षिण भारत में परिस्थितियाँ विदेशी दुस्साहसकारियों के लिए धीरे धीरे अनुकूल होती रही, होती जा रही थी। वह अंग्रेज़ औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद केंद्रीय सत्ता नहीं रह गई थी और 1748 में निजाम उल मुल्क असफ जाह की मौत के बाद उसका मज़बूत शासन भी नहीं रह गया था। इसके अलावा चौथ वसूलने के लिए मराठा सरदार सरदार हैदराबाद और और दक्षिण के दूसरे भागों पर लगातार हमले करते रहते थे। इन हमलों के कारण राजनीतिक परिस्थितियाँ अनिश्चित हो गई और प्रशासन नष्ट हो गया था। कर्नाटक में गद्दी के लिए भाई भाई से लड़ रहा था।
और इन परिस्थिति में विदेशियों को अपना राजनीतिक प्रभाव फैल, फैलाने और दक्षिण भारतीय राज्यों के मामले पर नियंत्रण स्थापित करने में सहायता मिली। लेकिन व्यापारिक और राजनीतिक दावे के सामने, दावे सामने रखने में अंग्रेज़ अकेले न थे। वे सत्रहवीं सदी के अंत तक अपने पुर्तगाली और डच प्रतिद्वंदियों को नष्ट कर चुके थे, पर फ्रांस एक नया प्रतिद्वंदी बनकर खड़ा हो गया था। यानी सत्रह सौ चौवालीस से सत्रह सौ तिरसठ, अर्थात लगभग बीस वर्षों तक भारतीय व्यापार, संपत्ति और क्षेत्र पर अधिकार के लिए फ्रांसीसियों और अंग्रेज़ों में भयानक युद्ध हुए। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सत्रह सौ सोलह सौ चौंसठ में हुई थी। पूर्वी तट पर कलकत्ता के पास चंद्रनगर में में और पांडिचेरी में उसने एक मज़बूत स्थिति बना ली थी। पांडिचेरी को पूरा, पूरी तरह किलाबंद किया गया था। पूर्वी तथा पश्चिमी तटों के बंदरगाहों में फ्रांसीसी कंपनियों की कुछ और फैक्ट्रियाँ भी थी। इसने हिंद महासागर, मॉरिशस और रीयूनियन के द्वीपों पर भी कब्जा कर रखा था। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी बुरी तरह फ्रांस सरकार पर निर्भर रहती थी, निर्भर थी, जो अनुदान, कर्जे और दूसरी सुविधाएँ देकर उसकी सहायता करती रहती थी। फलस्वरूप उस पर सरकार का बहुत अधिक नियंत्रण था और वही 1723 के बाद डायरेक्टरों की डायरेक्टरों की नियुक्ति करती रहती थी। कंपनी पर सरकार का यह नियंत्रण उसके लिए बहुत हानिकारक सिद्ध हुआ। उस समय फ्रांस में एक निरंकुश, अर्धसामंती और अलोकप्रिय सरकार थी, जो भ्रष्ट सरकार, निकम्मेपन और अस्थायित्व से घिरी हुई थी। भविष्योन्मुखी न होकर यह सरकार पतित परंपराओं में जकड़ी हुई और आमतौर पर समय की आवश्यकताओं को समझने से दूर थी। इस तरह की सरकार पर नियंत्रण कंपनी के हितों के लिए घातक ही हो सकता था। 1742 में यूरोप में फ्रांस और इंग्लैंड का युद्ध भड़क उठा। यूरोप का यह इंग्लैंड फ्रांस युद्ध जल्द ही भारत तक पहुँच गया और यहाँ दोनों ईस्ट इंडिया कंपनियाँ टकराने लगी। 1748 में फ्रांस और इंग्लैंड का सामान्य युद्ध समाप्त हो गया। फिर भी भारत में व्यापार और क्षेत्रीय अधिकार की प्रतिद्वंदिताएँ बनी रहीं और इनका फैसला इस पर, इस पार या उस पार होना ही था। इस समय पांडिचेरी में फ्रांसीसी गवर्नर जनरल डुप्ले था, जिसने यह नीति निकाली कि भारतीय शासकों के आपसी झगड़ों में अनुशासित और आधुनिक फ्रांसीसी सेना के द्वारा हस्तक्षेप किया जाए। एक के खिलाफ दूसरे का साथ देकर विजय, विजेता से मुद्रा, व्यापार और क्षेत्र संबंधी लाभ लिए जाएँ। इस तरह फ्रांसीसी कंपनी के लाभ के लिए भारत के से अंग्रेज़ों को खदेड़ने के लिए उसने स्थानीय राजाओं, नवाबों, सरदारों के साधनों और सेनाओं का उपयोग करने की योजना बनाई। इस रणनीति की सफलता में केवल एक ही बात बाधक हो सकती थी, अर्थात भारतीय शासकों द्वारा ऐसी विदेशी हस्तक्षेप की अनुमति देने से इनकार पर भारतीय शासक देशभक्ति की भावना से प्रेरित न होकर व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा और लाभ से, लाभ की संकुचित भावना से प्रेरित थे। अपने देशी शत्रुओं के हिसाब चुकाने के लिए विदेशियों की सहायता मांगने में उन्हें कोई हिचक न थी। 1748 में कर्नाटक और हैदराबाद में एक ऐसी स्थिति पैदा हो गई, एक ऐसी स्थिति पैदा हो गई कि डुप्ले के षड्यंत्रकारी दिमाग को खुलकर खेलने का मौका मिला। कर्नाटक में चांदा साहब ने नवाब के खिलाफ षड्यंत्र करना आरंभ कर दिया और हैदराबाद में निजाम मुल्क आसफ जाह, निजामुल मुल्क आसफ जाह के मरने पर उसके बेटे नासिर जंग और पोते मुजफ्फर नग, मुजफ्फर जंग में सत्ता के लिए गृह युद्ध छिड़ गया। इस स्थिति का डुप्ले ने लाभ उठाया और चांदा साहब तथा मुजफ्फर जंग से इस बात का गुप्त समझौता कर लिया कि वह अपने प्रशिक्षित फ्रांसीसी और भारतीय सैनिकों द्वारा उनकी सहायता करेगा। और सत्रह सौ उनचास में तीन सहयोगियों ने अंबूर के युद्ध में अनवार अनवार उद्दीन को हारकर, हराकर मार डाला, मगर उसका बेटा मुहम्मद अली त्रिचुरापल्ली भाग गया। मुहम्मद अली त्रिचुर, त्रिचुरापल्ली भाग गया। शेष कर्नाटक चांदा साहब के अधिकार में आ गया। उसने पुरस्कार स्वरूप फ्रांसीसियों के पांडिचेरी के निकट अस्सी गाँव दे दिए। फ्रांसीसी हैदराबाद में भी सफल रहे और नासिर जंग मारा गया और मुजफ्फर जंग निजाम अर्थात दक्कन का सूबेदार निजाम दक्कन का सूबेदार बन गया। नए निजाम ने पांडिचेरी के निकट जमीनें और मसूलीपट्टनम का प्रसिद्ध नगर फ्रांसीसी कंपनियों को पुरस्कार में दे दिए। उसने कंपनी को पाँच लाख रुपए और उसकी सेनाओं को भी पाँच लाख रुपए दिए। डुप्ले को बीस लाख रुपयों के साथ एक जागीर भी मिली, जिसकी वार्षिक आय एक लाख रुपए थी। इसके अलावा पूर्वी तट पर कृष्णा नदी से लेकर कन्याकुमारी तक वे मुगल क्षेत्रों का उसे आने आने ऑनरेरी गवर्नर भी बना दिया गया। डुप्ले ने अपने सर्वश्रेष्ठ अफसर बूसी को फ्रांसीसी सेना की एक टुकड़ी के साथ हैदराबाद में नियुक्त किया। दिखावे के लिए इस नियुक्ति का उद्देश्य था शत्रुओं के निजाम की रक्षा करना, पर वास्तव में यह उसके दरबार में फ्रांसीसी प्रभाव बनाए रखने के लिए था। जब मुजफ्फरनगर मुजफ्फर जंग अपनी राजधानी की ओर बढ़ रहा था, तब एक दुर्घटना में वह मारा गया। बूसी ने फौरन निजाम मुल्क के तीसरे बेटे सलाबतगंज जंग को गद्दी पर बिठा दिया। बूसी ने निजाम मुल्क निजामुल मुल्क के तीसरे बेटे सलाबतगंज को गद्दी पर बिठा दिया। बदले में निजाम ने फ्रांसीसियों का आंध्र का वह क्षेत्र पुरस्कार में दे दिया जिसे उत्तरी सरकार कहा जाता है। इसमें चार जिले मुस्तफ़ानगर, एल्लोर, राजमुंद्री और चिकाकोल शामिल थे। दक्षिण भारत में अब फ्रांसीसियों की शक्ति चरम सीमा पर थी। डुप्ले की योजनाओं को आशा से भी अधिक सफलता मिली थी। फ्रांसीसियों ने अपना काम भारतीय शासकों को मित्र बनाने से आरंभ किया था और अब अंत में उनको अपना आश्रित बना लिया था। लेकिन अंग्रेज़ अपने प्रतिद्वंदी की सफलताओं को खामोश बैठे देख नहीं सकते थे। फ्रांसीसी प्रभाव को कम करने और अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए वे नासिर जंग नासिर जंग और मुहम्मद अली से मिलकर षड्यंत्र कर रहे थे। 1750 में उन्होंने मुहम्मद अली की ओर से अपनी पूरी ताकत लगा देने का निश्चय किया। नौजवान रॉबर्ट क्लाइव तब तब कंपनी की सेवा में एक क्लर्क था। उसने प्रस्ताव किया कि कर्नाटक की राजधानी अर्काट पर हमला करके त्रिचुरापल्ली में घिरे मुहम्मद अली पर फ्रांसीसियों का दबाव कम किया जा सकता है। यह प्रस्ताव मान लिया गया। तब क्लाइव ने केवल दो दो सौ अंग्रेज़ और तीन सौ भारतीय सैनिकों को लेकर अर्काट पर हमला किया और उसे जीत लिया। जैसा, जैसी की आशा थी चांदा साहब और फ्रांसीसियों ने मजबूर होकर तिरुचिरापल्ली का घेरा उठा लिया। फ्रांसीसी सेनाओं सेना, फ्रांसीसी सेनाओं की कई बार हार हुई। अब फ्रांसीसियों का सितारा डूब रहा था क्योंकि उनकी सेना और उनके जनरल अंग्रेज़ों का सामना नहीं कर पा रहे थे। अंत में भारतीय युद्ध के भारी खर्चों से परेशान होकर और अमेरिकी उपनिवेश, उपनिवेशों के हाथ से निकल जाने के डर से फ्रांसीसी सरकार ने समझौता वार्ता आरंभ की और सत्रह सौ चौवन में उसने अंग्रेज़ों की यह मान, मांग मान ली कि भारत से डुप्ले को वापस बुला लिया जाए। और यह बात भारत में फ्रांसीसी कंपनी के भविष्य के लिए बहुत घातक सिद्ध हुई। दोनों कंपनियों का अस्थायी समझौता सत्रह सौ छप्पन में टूट गया, जब इंग्लैंड और फ्रांस के बीच एक युद्ध और छिड़ गया। युद्ध के एकदम आरंभ में ही अंग्रेज़ बंगाल पर नियंत्रण करने में सफल रहे। इसका वर्णन इसी वर्णन अब आगे बताएँगे इसको इसी अध्याय में। इस घटना के बाद भारत में फ्रांसीसियों के लिए कुछ बचा ही नहीं। बंगाल की अथाह संपत्ति ने युद्ध का पलड़ा अंग्रेज़ों के पक्ष में झुका दिया। इस युद्ध की निर्णायक मुठभेड़ 22 जनवरी 1760 को वांडीवास में हुई। अब जब अंग्रेज़ जब अंग्रेज़ जनरल आयर कूट ने लल्ली को हरा दिया। एक साल के अंदर अंदर भारत में फ्रांसीसियों के हाथ से सब कुछ जाता रहा। युद्ध का अंत सत्रह में पेरिस समझौते के साथ हुआ।
पेरिस समझौते के साथ हुआ। इसके अनुसार फ्रांसीसियों को भारत स्थित उनकी सारी फैक्ट्रियाँ लौटा दी गईं, पर अब वे उनकी किलाबंदी नहीं कर सकते थे और न ही वहाँ सैनिक रख सकते थे। अब वे केवल व्यापार केंद्रों के रूप में काम कर सकती थी। इसके बाद फ्रांसीसियों को भारत भारत में अंग्रेज़ों के संरक्षण में रहना था। दूसरी ओर अंग्रेज़ हिंद महासागर पर छा चुके थे। सभी यूरोपीय प्रतिद्वंदियों को एक एक करके एक एक करके हराने के बाद अब वे भारत विजय के काम में लग गए। फ्रांसीसियों और उनके भारतीय सहयोगियों के साथ अपने युद्ध के दौरान अंग्रेज़ों ने कुछ महत्वपूर्ण और बहुमूल्य पाठ सीखे। पहला यह कि देश में राष्ट्रवादी भावना के अभाव का कारण वे भारतीय शासकों को आपसी झगड़ों का फ़ायदा उठाकर अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षाएँ पूरी कर सकते थे। दूसरा, पश्चिमी पश्चिमी तर्ज पर प्रशिक्षित यूरोपीय या भारतीय पैदल सेना आधुनिक अस्त्रों से लैस होकर तोपखाने का सहारा लेकर पुरानी तर्ज वाली भारतीय सेनाओं को घमासान युद्ध में आसानी से हरा सकती थी। तीसरे, यह सिद्ध हो जाता है कि यूरोपीय तर्ज पर प्रशिक्षित हथियारबंद भारतीय सैनिक यूरोपीय सैनिक जैसा ही अच्छा सैनिक बन सकता था और चूँकि भारतीय सैनिकों में भी राष्ट्र राष्ट्रवादी भावना का अभाव था, इसलिए जो भी उसे अच्छा पैसा दे वह अपनी सेवा में रख सकता था। अंग्रेज़ों ने अब अंग्रेज़ अफसरों की देखभाल में सिपाही कहे जाने वाले भारतीय सैनिकों की एक शक्तिशाली सेना बनाने का काम आरंभ कर दिया। इस सेना को अपना प्रधान साधन बनाकर भारत, भारतीय व्यापार और क्षेत्रों के बेपनाह साधनों को अपने अधिकार में लाकर अब अंग्रेज़ ईस्ट इंडिया कंपनी ने युद्धों और क्षेत्रीय प्रसार के लिए एक नए युग में कदम रख दिया था। इस प्रकार आगे बंगाल पर अंग्रेज़ों का अधिकार किस प्रकार से होता है, अब अगली वीडियो में।